अजमेर की गुगरा घाटी पर जयपुर से आ रही सफारी गाड़ी अनियंत्रित होकर डिवाइडर पर चढ़ गई, जिसके चलते वह पलटी खा गई। जानकारी के अनुसार इस गाड़ी में एक युगल बैठा था और वह शराब के नशे में था, जिसके कारण अनियंत्रित लग्जरी गाड़ी कई मीटर डिवाइडर पर चलने के बाद दूसरी ओर पलट गई। हालांकि गनीमत रही कि इस दौरान कोई भी बड़ा हादसा नहीं हुआ, ना ही गाड़ी में बैठे युगल को कोई गंभीर चोट आई है। डिवाइडर पर पलटने के बाद स्थानीय लोगों ने तुरंत गाड़ी को सीधा करते हुए गाड़ी में बैठे लड़का और लड़की को बाहर निकाला। इसी दौरान क्षेत्रवासियों ने बताया कि गाड़ी में शराब की बोतलें भी रखी थी। अत्यधिक रफ्तार से आ रही गाड़ी अनियंत्रित होकर पलटी। मौका पाकर शराब के नशे में युगल वहां से फरार हो गया और इस मामले की सूचना स्थानीय सिविल लाइन थाना पुलिस को दी गई है। पुलिस इस मामले की जांच में जुटी है।